हेला एवरिवान वेलकम टू स्प्लेंडिड मॉम्स जहां मैं रिव्यू करते हूं किंडरगार्टन बुक्स फ्रम प्रॉमिनेंट स्कूल्स शेर करते हूं आपके साथ स्ट्राटेजी सेंड टिप्स के आप घर पे बच्चों को किस तरह पढ़ा सकते हैं और इसके अलावा सम फोनिक अवेरनेस वीडियो से जब बच्चे 3 प्लस के हो जाते हैं तो पेरेंट्स को पता होता है उनको अलफबेट्स पढ़ाना है नमबर्स पढ़ाना है और राइम्स पढ़ाना है बट बिना बुक्स के जब आप पढ़ाते होना तो एक करिकलम या फिर एक लर्निंग ए आएंगे इस एज के अकॉर्डिंगली तो आज में रिव्यू करने वाली हूँ दे मैजिक पॉक्स प्री प्राइमरी बुक्स फर एज 3 प्लस फ्रम माइंड स्प्रिंग्स इस सेट ओफ एट बुक्स और इस आर मोर दन रेगलर बुक्स यानि आप अलफबेट्स नंबर्स के अलावा भी बहुत कुछ इन बुक्स से बचों को सिखा सकते हैं यह स्टेम एन्रिच्ड बुक्स है यानि साइंज टेखनोलोजी इंजिनिरिंग और मातेमेटिक्स स्टेम एक इंटरनाशनल करिकलम है स्टेम के लर्निंग अप्रोच से ना बचों के अंदर बहुत यंग इसे ही इन फिल्स में इंटरस्ट डेवलप होता है सो रेगलर अलफबेट्स नंबर्स राइम्स के अलावा इन बुक्स में ऐसी बहुत सारी चीजह है जिसे आप बचों के अंदर जो क्यूरसिटी होती है कि कोई चीज कैसे चल रही है वह पता करने की तो वह चीजाइन किया गया है उशाप पंडित उशाप पंडित मैम एक एकडमिक कंसल्टन्ट है टीचर ट्रेनर है इनके पास 30 प्लेस इयर्स का टीचिंग एक्स्पिरेंस है इन्होंने प्री प्राइमरी बुक्स ही नहीं बहुत सारी हाई स्कूल बुक्स भी लिखी है जो नियल सो एक के बाद एक सारी बुक्स में रिव्यू करके आपको बताऊंगी कि इन बुक्स में क्या है सबसे पहले यहां पे हैं इंग्लिश वोकाबलरी एंड लिटरिसरी प्रोग्राम बुक इस बुक के तरू आप बच्चे को प्री राइटिंग लाइन्स इंट्रेड्यूस कर सकते हैं इसके अलावा लेटर इंट्रोडिक्शिन के लिए एक पोएम और लेटर रिलेटर वोकाबलरी इसमें प्रेजेंट है बहुत सारी जो डेली वोकाबलरी होती है वो भी आप इस बुक के तरू बच्चे को सिखा सकते हैं और कुछ प्रैक्टिस पेपर्स एंड इन दी एंड इसी बुक में नहीं हर बुक में आपको टिप्स और डिरेक्शन मिल जाएंगे कि आप बच्चे को जब भी कोई टॉपिक इंट्रेड्यूस करें तो कैसे करें किस तरह के गेम्स आप उनके साथ खेलें नेक्स्ट है टॉकिंग पिक्चर्स जब भी आप कोई लेटर बच्चे को इंट्रेड्यूस कर रहें तो उस लेटर की रिलेटेड वोकाबलरी तुरू अब पिक्चर आप बच्चे को सिखा सकते हैं इन प्रैक्टिकल वे इसके अलावा इंट्रेक्शन के वक्त इस लेटर के रिलेटेड इस पिक्चर के रिलेटेड आप जो जो गेम्स या टास्क्स खेल सकते हैं वो इसमें लिस्टेड आउट है जैसे के what is the man doing so he is painting तो इस तरह से आप बच्चे को letter introduce कर सकते हैं vocabulary सिखा सकते हैं और question answer session भी रख सकते हैं तो इस तरह से A to Z sub letters related picture vocabulary and tasks में included है बहुत fun way होगा बच्चे को letter introduce करने का और vocabulary सिखाने का end में कुछ practice papers भी इसमें available है next है numeracy and logic program इस book के तरू सबसे पहले आप बच्चे को बहुत सारी pre-math concept सिखा सकते हैं shapes and colors सिखा सकते हैं then इसके बाद आप बच्चे को numbers introduce कर सकते हैं numbers के अलावा इसमें बहुत सारी counting related activities भी है number related activities available है next is oral activities for fluency बहुत सारे parents चाहते हैं के उनके बच्चे बहुत fluently English बोले so oral activities के लिए इसमें पहले तो है rhymes बहुत ब्यूटिफल राइम इसमें इंक्लूडेड हैं इसके अलावा एक बहुतरीन चीज end of the book available है जिससे आप बच्चे की fluency इंप्रूव कर सकते हैं games इस games के तुरू आप बच्चे के साथ एक session रख सकते हैं जहां पे आप बच्चे को English sentences form करना सिखा सकते हैं और उनके साथ conversation कर सकते हैं so conversation भी आपको कैसे start करना हैं कौंसी sentences सिखानी है basically जो डेली आप बच्चे को use करने के लिए कह सकते हैं वो सारी इसमें included है so so this was oral activities for fluency book next is environment culture and science book this book के तुरू भी आप बच्चे को बहुत कुछ सिखा सकते हैं sense organs body parts safety rules cleanliness machines around us solar system living and non-living things day and night concept इसके एलावे भी बहुत कुछ चीजे हैं and most importantly इसमें हैं but reading में बहुत problem हो रही है so ऐसा आपके बच्चे के साथ ना हो आप early stage से भी बच्चे को site words सिखाना start करिए इस बुक में structured way है कि किस तरह आप बच्चे को site words सिखा सकते हैं so that further जब वो lessons पढ़ना start करे grade 1 grade 2 में तो वहां पर उनकी reading ability reading fluency अच्छी हो so जैसे के off to am I आपको यह set of words सिखानी है repeat करना है 5 दिन तक with variation और यहां पर जो यह words देख रहे हैं बच्चे ने सीखा हुआ है उसके साथ उनको games खेलना होता है तो इन words को यहां पर repeat किया गया है इन papers पे जिनको cut करके आप flashcard की तरह laminate करके flashcard की तरह use कर सकते हैं और इन instruction के हसाब से बच्चे के साथ game खेल सकते हैं इन words को सिखाने के लिए and इन words को पढ़ना भी आप सिखा सकते हैं with a simple and beautiful sentences here I am a car, I love to swim तो इस तरह से beautifully structured ये book है बहुत चारे parents पूछते हैं के side words कैसे सिखाने तो इस तरह सिखाना होता है इतनी अची तरीके से शायद ही किसी book में available है This is one of my favorite book from this set Next is stories for critical thinking Story reading is a must As a parent और teacher आपको हमेशा story read करते रहना चाहिए बच्चों को So that आप vocabulary नहीं उनके अंदर critical thinking भी develop करें के ऐसा क्यों हुआ अगर आप इस character की जगह होते तो आप क्या करते तो ये सारी चीज़ें develop करने के लिए story reading बहुत help करती है Morals आप सिखा सकते हैं इस बुक के तुरू आप honesty, flattery, unity जैसे चीज़ें आप बच्चे को सिखा सकते हैं समझा सकते हैं इसमें बहुत beautifully stories रिप्रेजेंट की गई हैं और in the end of each story, instructions दिये गए हैं के आपको केस तरह से read करना है story इसके अलावा questions जो आप converse कर सकते हैं बच्चे के साथ पूच सकते हैं वो इसमें included हैं And the last one is art and construction book ये book के बिना I think a set complete भी नहीं होगा क्योंके लिखना सीखने से पहले बच्चे के अंदर कुछ स्किल्स डेवलप होनी जरूरी है जैसे के eye hand coordination, fine motor skills या early handwriting skills ये सारी चीज़े बच्चे art and craft से सीखते हैं इस book में coloring के अलावा बहुत सारी activities included हैं जैसे pattern filling with different materials then dot matching and simple say science experiments जो आप बच्चे को करभा सकते हैं उनके अंदर critical thinking develop करने के लिए so apart from coloring इसमें बहुत सारी science experiments simple and age appropriate experiments included है so ये है 8 books एक set में total 8 books आती है the magic box pre primary books for age 3 plus similar titles आपको 3 plus के अलावा 4 plus और 5 plus में भी available हैं यानि junior के जी senior के जी सारे books आपको amazon and flip card पे मिल जाएंगे या फिर आप www.mindsprings.in पे जाकर भी इन books को purchase कर सकते हैं सभी links मैंने description box में दे दिये हैं आप जरूर check out करिए so देखाना आपने कितने unique and well structured books हैं जिसे आप बचों को बहुत कुछ सिखा सकते हैं so as a parent you need not worry even if you are doing home schooling so ये था आज को वीडियो I hope आपको ये वीडियो helpful लगा helpful लगा तो ज़रू like करे share करे and channel पे नए है तो ज़रू subscribe करे happy parenting from splendid moms happy parenting from splendid moms give us a thumbs up if you like the video subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos